हेलो स्टूडेंट्स अपना गुल्कुल यूट्यूब चैनल पर फिर से आपका स्वागत है डियर स्टूडेंट्स मेरा नाम है लोकेंद सिंग राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास 9 स्प्रिंट बेच का लेक्चर नमबर 10 लेक्चर नमबर 10 में जो हम टोप इसा requires अगर अभी तक आप लोगों ने मारा चेनल सब्स्काइब नहीं किया तो एकबार चैनल को सब्सक्काइब कर लिजिये और बेल आइकन को को दबा दीजिये इसके साथ ही अगर अभी तक आप लोगों ने लेक्चर नमबर 10 से पहले के सभी lectures को नहीं देखा है तो पहले उन lectures को जाके देखिए जिससे आप लोगों का concept अच्छे से clear हो जाएगा और उसके बाद में इस lecture को देखना start कीजिए तो चलिए शुरू करते हैं तो आज का हमारा जो एजेंडा है वो दो topics हमें cover करने एक तो है कि irrational numbers को number line पर किसे represent करते हैं और दूसरा है real numbers क्या होते हैं और real numbers के साथ उनकी हम properties को भी पढ़ेंगे तो देखो हम इसको start करते हैं ही देखते हैं कि एक्चल में हमें करना क्या है देखो जैसे कि यहां पर root 2, root 3, root 5 इस टाइप के numbers दिये वहें यह सारे irrational numbers है इसके लिए मैंने एक अलग से separate video बना रख है आप जाके वहां पर देख सकते हूं मैं यहां भी थोड़ा सा आप लोगों को बता देता हूं अगर इस sign के नीचे इस sign को बलो जाते है radical sign यह root बोल सकते हो तो root के अंदर को ऐसा number हो जो non-perfect square number हो अब perfect square number क्या होते है 1,4,9 यह perfect square number होते है तो non-perfect क्या हो गए बाकी के बच गए वो जैसे 2 हो गया 3 हो गया 5 हो गया 6 हो गया 7 हो गया 8 हो गया 10 हो तो अगर square root में अगर non-perfect square number हो तो वो numbers क्या होते है इडेसिनल नमबर्स होते हैं तो हमें इन इडेसिनल नमबर्स को क्या करना है नमबर लाइन पर रिपजेंट करना है अब प्रोब्लम क्या होती है इडेसिनल नमबर्स को अगर जब इसका decimal expansion करते हैं इसके लिए भी मैंने एक separate video बना रखा है हो जाके देख सकते हो कि decimal expansion कैसे लिखा जाता है इनका तो decimal expansion करोगे तो जैसे मैं यहां पर आप लोगों को बताऊं जो root 2 है वो होता है 1.414 dash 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 चलता रहते है अगर माल लोग इसका decimal expansion यहां तक ही होता 1.4 तक तो हम क्या करते 1 और 2 के बीच में जो 4 मतलब total 10 parts कर देते और 10 parts करने के बाद जो 4 वाला part होता इस तरीके से हम कर सकते थे जैसे यहां 1 है यहां 2 है यहां कहीं 0 होगा इदर ठीक है फिर इसके बीच में हमने क्या कर दिये 10 parts कर दिये और इसमें से देको यह 1 यह 1.1 होगा यह 1.2 1.3 1.4 1.5 ऐसे यह 1.10 यानिकी 2 बन जाएगा फिर तो हमारे को क्या करना था 1.4 रिपरेजेंट करना था लेकिन प्रोब्लम यहां यह है कि यह डेसिमल के आगे तक भी जा रहा है तो इसको कैसे रिपरेजेंट किया जा है यह हमारी number line यहां पर क्या हो जाती है लिमिटेड हो जाती है मतब हम number line पे ऐसे numbers को represent नहीं कर पाएंगे, ऐसे ही जो root 3 होता है, यह होता है 1.732 dash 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 चलता रहेगा, यह भी कभी नहीं रुकेगा, तो इनको कैसे represent करें, तो यह सारी चीजे हमारे को एक concept सीखना पड़ेगा, उसकी health से क्या करना पड़ेगा, इनको number line पे represent करना पड़ेगा, तो देखो, इनको हमारा question यही है, कि इन तीनों को हमारे को क्या करना, number line पे represent करना, इसको समझने से पहले हम दो basic terms है, उनको समझते है, क्योंकि इनकी help से हम क्या करेंगे, जैसे कि root 2 को मैं यहां पे आप लोगों को represent करके बताऊंगा, और next slide पे हम root 3 और root 5 को भी क्या इन दोनों terms को हम पहले define कर लेते हैं, समझ लेते हैं, क्योंकि इनका use होने वाला है, तो देखो, आर्क क्या होता है, तो आर्क को ऐसे समझ सकते हो, जैसे आप लोगोंने circle का भी बनाया होगा, compass के help से, यहां क्या करते थे, जो compass की nib होती थी, उसको एक जगे रखते थे, pencil की path होता था, वो क्या होता था, हमारा circle, तो यह center हो, ठीक है, अब ज्यान से समझ न, यह पूरा circle में क्या कर रहा हो, इसको rotate करके, यह पूरा rotation किया, तो क्या बना एक circle बन गया, और अगर मैं इसका पूरा rotation ना करूँ, केवल थोड़ा सा rotate कर दूँ, जैसे यहां से यहां तक ह जाता है, तो यह वाला जो पार्ट बना है, यह वाला पार्ट, इसी पार्ट को क्या बोला जाता है, आर्क, तो आर्क एक्चल में क्या होता है, circle की circumference होती है, यह जो boundary है, इसको circumference बोला जाता है, इसका कोई छोटा सा पार्ट उठा लो, उस पार्ट को क्या बोलते है, आर् जब मैं इसको ऐसे compass को रखके क्या बना रहा था मैं जैसे यहां आप लोगों को explain करके बताऊं यहां compass की नीव रहेगी यहां मैं क्या कर रहा हूं ऐसे रखके एक circle का आर्क बनाने के कोसिस कर रहा हूं तो देखो अब यहां मौटिस क्या करना है जब मैं यहां पे था जब मैं यहां आया या कहीं भी आया यह जो डिस्टेंस है ना इस आर इसकी जैसे यहां से डिस्टेंस जैसे आर मान लो तो इधर से भी distance कितनी होगी R होगी क्योंकि हमने compass को क्या किया इसको घुमाया थोड़ी नहीं इसको पूरा ऐसे rotate किया तो देखो जितनी distance ये है उतनी की उतनी distance हमेशा रही कि तो यहाँ एक चीज ध्यान रखनी है जब भी R बनाते हैं तो जिसे R ये बनाया हमेने तो ये वाली जितनी distance होगी उतनी ये होगी इसी concept को हम आगे यूज करने वाले है I hope आप लोगों को R का meaning basic meaning समझ में आगया होगा हमें बस इतना ही यूज करना है आगे हम जब कभी geometry पढ़ेंगे geometry में construction पढ़ेंगे वहाँ पे और इसको detail में पढ़ेंगे तो मैं क्या समझाना चारा था कि जिसे ये arc बनाया है और यहां इसका center है ये arc को center मान के हमने क्या किया है R ये आएगा साइद तो देखो तो यहां से distance और यहां से distance क्या होगी अगर ये distance R है R1 माल लो इसको R2 माल लो तो ये R1 और R2 दोनों क्या होगी बराबर होगी R की ये condition होती है ये आप लोगों को पता होनी चीज़ अब Pythagoras theorem क्या होती है ये चीज़ भी आपर समझ लेते है बाकिया हम triangle वाले chapter में इसको थोड़ा सा और डीटेल में पढ़ने वाल है और अगली क्लास में जब आप आओगे 10th क्लास में तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा ट्रिग्नोमेटरी नाम से चेप्टर पड़ना पड़ेगा उसमें तो पूरा Pythagoras theorem का यूज होगा तो अभी मैं केवल बेसिक मीनिंग समझा रहा हूँ जितना यहां पर यूज होगा तो देखो Pythagoras theorem क्या है कि जिसे कोई right angle triangle है अब right angle triangle क्या होता है ऐसा कोई triangle जिसका एक angle कितना हो 90 degree हो जिसे यहां पर एक या है 90 degree और यह तीनों साइट्स बाकी क्या हो जाएगी इस right angle triangle में क्या होता है जैसे यह 90 degree है मैं लिख नहीं रहा है यहां पर जो symbol बनाया है यह किसका है 90 degree को represent करता है इसके जो opposite side होती है इसको बोला जाता है hypotenuse क्या बोला जाता है hypotenuse इसको भी नाम दे देता हो कुछ B और C तो A, B, C एक right angle triangle है तो इसका symbol क्या represent करता है triangle का symbol ही होता है triangle A, B, C इसे right angle triangle right angled triangle और right angle triangle है जिसके अंदर angle A कितना है 90 degree ठीक है 90 के opposite side यानि कि B, C जान्चा सुनना अब मैं इसका statement समझा रहा हूँ मैं केवल बोल रहा हूँ लिखूंगा नहीं मैं समाने की कोशिस करना कि 90 के opposite side यानि कि B, C का square remaining two sides इस triangle के अंदर बागी किस sides कोन सी बच गी 2 एक तो A, B बच गी और A, C remaining two sides A, B और A, C के squares का sum होता है अब मैंने क्या बोला जान से सुनन mu ये एक right angle triangle है इसमें 90 है 90 के सामने वाली side कौन सी है B, C है B, C का square बाकी की दोनो side कौन सी है A, B और A, C A, B और A, C का square करके यानि कि 90 के सामने वाली side का square बाकी की दोनो sides को square करके 8 कर दूंगे तो इसके बराबर आएगा इसको में एक एक्जम्पल से समझाता हूं देखो यहां पे 3 cm ले लिया यहां 4 cm ले लिया तो देखो इन दोनों का square करोगे और यह एक्जम्पल में 5 cm ठीक है अभी मैंने केवल माल लिया आप लोगों के लिए एक्जम्पल में होता 5 ही है यह अभी आप लोगों को पस ध्यान रख रहा है क्या यह वाला रिलेशन यहां या यूज हो रहा है क्या देखो तो मैंने क्या बोला कि 90 के opposite side का square यानि 5 का square remaining two sides यानि 4 और 3 दोनों के square के sum के मतलब remaining two sides का square करके 8 कर दोगे तो 90 के opposite side का square के बराबर आएगा तो देखो 5 का square 25 हो गया 4 का square कितना होगा 16 plus 3 का 9 हो जाएगा इधर भी 25 आगया इधर भी 25 आगया मतलब पाइथागोरस theorem यह कहती है मैं एक बार वापस से समझाता हूं कि किसी भी right angle triangle में 90 degree के opposite side कोई सी भी होगी उसका square करो और बाकी की दो sides बच गई उन दोनों का square करके 8 कर दो दोनों का sum उन दोनों को square करके 8 करोगे उनका जो addition आएगा sum आएगा वो क्या होगा 90 के opposite side के square के बराबर होगा I hope आप लोगों को इसका statement समझ में आ गया होगा अब हमें इसको use के से करना वो समझना तो देखो जैसे मालनों कि यहां पर हमारे को one दे रखा है one unit है कोई भी unit हो सकती है centimeter meter और इधर भी कितना दे रखा है one और यहां कितना है 90 degree अब हमें निकालना यह तो हमें पता है इन द तो देखो हमारे को ac find करना है तो हमें पता है by using Pythagoras theorem by using pt sort में लिख रहा हूं में यहां कर रहा हूं तो ac का square बाकी की दोनों साइड ab और bc के square के sum के equal होगा तो ab का square plus bc के square के equal अब देखो ac तो हमें find करना है तो ऐसा ही चलेगा इसका square ab कितना 1 तो 1 का square ब्लस bc कितना 1 1 का square 1 का square 1 होता है 1 का square 1 होता है 1 1 2 हो गया अभी हमारे पास ac का square आया लेकिन ac नहीं पता करना हमारे को थो हमारे को तो ac पता करना है तो अब होगा क्या अभी के लिए आप लोग केवल याद रख सकते हो square को उस साइड लेके जाओगे तो square root हो जाता है actual में ऐसा होता नहीं है दोनों तरफ square root लेना होता है एक तरफ plus और minus लिखना होता है और इसके बाद में क्या करना होता है minus को reject कर देंगे क्योंकि ये एक side आ रही है side कभी भी negative में नहीं हो सकती तो इसलिए मैं क्या पॉजिटिव रिजल्ट लिख रहा हूं तो square root बनी गया AC वराबर कितना आ गया root 2 अब हमारे को ये चीज़ समझ में आ गई कि root 2 एक्च्वल में कैसे निकलेगा अब हमें root 2 को क्या करना है number line पर रिपेजेंट करना है अब जहां से समझना मैं कोई number line बना देता हूं यहां कई 0 है यहां कई 1 है यहां कई 2 है यहां कई 3 है इक्वल डिस्टेंस पर क्या करना है हमारे को जहां रखना पॉइंट्स मार कर देना यह काम करता हूं मैं थोड़ा सा इसको बड़ा बनाता हूं जोसे कि visibility अच्छी होगी 1 और 2 ठीक है अब हमें क्या करना है हमें तो root 2 चाहिए root 2 को number line पर represent करना है अब हमें इस जगे पर root 2 represent करना है वह हम कैसे करें यहां problem आ रही थी वह problem तो यहां भी आएगी तो इस root 2 को represent करने के लिए हम क्या करने वाल है दान से संबरना मैं एक काम कर रहा हूं जितना OA है ना मतलब इसको नाम यह 0 था इसको O नाम दे देता हूं और इस वाले point को A नाम दे देता हूं तो मैं क्या करूँगा OA के बराबर length का एक और perpendicular बनाऊँगा कहां पर A पर दान से सुनना मैं यहां लिख भी देता हूं समझाने के लिए OA के बराबर length का OA के equal length का एक perpendicular एक पर बनाऊँ पर पर पेंडिकुलर कैसे बनाते हैं आप चाहो तो direct जो D होता है उसकी help से भी बना सकते हो प्रोटक्टर की help से भी या आप चाहो तो क्या कर सकते हो कंपास की help से भी बना सकती हो कंपास की help से कैसे बनेगा यहां क्या करेंगे dealing आत लए बना देंगे बड़ा सा फिर एक डौट यहां मतलब जो संटर है उसका जो आ बनाने के लिए फिर बिना किसी compass बिना compass को modify किये हमें क्या करना है कि जो compass की निभ है उसको यहां रखके एक आर्क यहां बनाना है फिर यहां रखके एक आर्क यहां बनाना फिर एक यहां रखके यहां बनाना आर्क और यहां रखके यहां बनाना तो इसको जब क्या करूं है तो हम क्या करेंगे वहीं कंपास को खोलेंगे डिए इतना और निप को यहां रखे काक्र आइक कर देंगे कि तो मान Pick आहां वनना चेह दिने संस्का हे यह को नाम जाता हुं कुछ मतलब AB हो गया यह भी वन यूनीट है यह भी कितना है वन यूनीट है क्योंकि हमने क्या किया है जितनी लेंप यह थी उतनी लेंप का यह किया है आप लोग डाइडेक्ट क्या करना एक काम करना प्रोटक्टर के हेल्ट से डी के हेल्ट से बना लेना 90 डिग्री यहां पर सीधा अब हमें तो रूट्टु चाहिए, हमें इन से कोई मतलब नहीं है, तो मैं इनको मिटा देता हूँ, हमें चाहिए रूट्टु के वल, तो देखो मैंने यहां बना दिया है one unit length का इधर भी वो बना दिया एक perpendicular और इधर भी बना दिया यहां कितना है 90 degree अब हमें चाहिए root 2 तो root 2 कैसे निकाले देखो अगर आप notice कर पा रहे हो तो अगर हम oak को क्या करे b से join करे तो यह एक right angle triangle बन गया और right angle triangle बन गया तो क्या होगा यहां पर right angle triangle के according सोचे तो इसके सामने वाली side का square यानि OB का square बराबर होगा remaining two side यानि OA square plus AB square के बराबर होगा यह तो होगा 90 degree है यहां पर 90 के opposite side OB इसका square बराबर होगा OA square plus AB square अब हमें OB पता करना है तो देखो क्या होगा, OA कितना है, 1 unit, 1 का square plus 1 का square, OB square, OB बराबर कितना हो जाएगा, मतलब यह जो length actual में आई है, OB बराबर root 2 आया है, I hope आप लोगों को यह बात समझ में आ गई होगी, अब हमें इस से क्या मतलब है, हमें तो इस line पर represent करना है, तो अब क्या करोगे, हमें root 2 length actual में होती है, कितनी है, वो हमने पता कर लिए, इतनी होती है, अब इसकी जो length होगी, वो fixed root 2 के बराबर होगी, अब हम क्या करेंगे, O को center मानना है, compass को क्या करना है, इतना खोलना है, और इतना खोल के, क्या करना है, एक arc बना देना ऐसे, जहां से सुनना, मैंने क्या किया, यह step करने के बाद में, परपेंडिकुलर बना दिया, उसके बाद में क्या किया, ट्राइंगल O A B में पाइथागोरस थ्योरम की help से, यह केवल समझाने के लिए इलके रहा हूँ, आप लोगों को समझ में आना चाहिए, बस आप लोगों को केवल, यहां पर डाइग्राम ही बनाना है, बागी कुछ नहीं करना है, कि help से, O B बराबार root 2 फाइंड किया, find करो, तो हमने O B फाइंड कर दिया, वो कितना आया था, root 2 आया था, अब हम क्या करेंगे तीसरी स्टेप में, वो ध्यान से समझना, बाइ, root 2 इतना होता है, अगर मैं compass को इतना खोल दूँ और कोई भी वो बनाऊं मैं, arc बनाऊं, तो सारे के सारी, मतलब जो उसकी center से सभी arc के कोई भी point उठा लो, उस point के distance कितनी होने वाली, root होने वाली, हमने यही तो सीखा है, कि अगर हम इतनी length का arc बनाएं, कहीं पर भी arc बनाऊं, हमेशा कितना होगा इसका, यह वाला जैसे r1 length का arc बनाएं, तो कहीं भी ले जाओ, इसको हमेशा कितनी length बनेगी, यह वाली length r1 ही होगी, तो यह length कितनी है, r2 है, तो हम क्या करेंगे, यह वाली length कितनी है, r2 है, तो हम ओको सेंटर मानके, एक arc draw करेंगे, जो बी से तो जाएगा, क्योंकि यह length तो कितनी है, r2 है, वो क्या करेंगा, इस वाली जो हमारी number line है, उसको कहीं नहीं से कट करके जाएगा, अब मुझे बताओ, जैसा मान लोग यहां से, c से कट करके जाएगा, तो जितना ob है, उतना का, उतना oc होगा, क्या, देखो, r के concept से, r से क्या होगा, center से r के हर एक point की distance क्या होती है, इक्वल होती है, यह point लो, यह point लो, यह point लो, यह point लो, यह center का काम कर रहा है, अब यह arc बनाया हमने, तो r के center से देखो, इसकी distance, मतलब यह कितना है, ob, तो यहां क्या होगा, ob जितना होगा, उतना का, उतना क्या होगा, oc, क्योंकि r क्या होगा, center से, r के कोई भी point को उठा लो, तो जैसे यह वाला b point है, यह भी इसके r के उपर है, c point भी क्या है, r के उपर है, तो जैसे हम इसको उठाएंगे, तो क्या होगा, जितना ob होगा, उतना oc होगा, तो ob कितना है, root 2 है, तो oc भी कितना हो जाएगा, root 2 हो जाएगा, हमें number line पर ही तो represent करना था, किसको, root 2 को, तो जैसे यह length root 2 है, तो यह length भी कितनी होगी, root 2 होगी, तो हमने क्या कर दिया, यहां root 2 को represent कर दिया, यह आप exact देखोगे, तो कहीं ना कहीं, जो 1 और 2 के बीच बीच है नहीं, 1.5 से थोड़ा सा पहले आएगा, 1.4 के, और थोड़ा सा बाद में आएगा, 1.4 के, I hope आप लोगों कोई अच्छे से समाझ में आ गया होगा, तो third point में क्या किया मैंने, O को center मानकर, center मानकर, O B बराबर, root 2 length का, arc बनाया, जो number line को, C पर intersect करते है, C पर, I hope यह साइद में लगता है आप लोगों को दिखेगा नहीं, तो मैं यहां लिख देता हूँ, जो number line को, C पर cut करते है, और फिर, O C बराबर कितना हो गया, root 2 हमारे को, मिल गया, और यह जो C वाला point था, वही क्या है हमारा, और यह point C है, वही हमारा root 2 होगा, I hope आप लोगों को यह समझ में आ गया होगा, इसको अच्छे से note कर लीजे, next slide पर हम लोग root 3 और root 5 को भी, number line पर कैसे represent करते हैं, वो देखते हैं, तो इससे आप वीडियो को पोज़ करके note कर लीजे, तो देखिए, अब हम देखते है, root 3 को कैसे represent करेंगे, root 5 को कैसे करेंगे, आगे चाहो तो आप आगे भी represent कर सकते हो, तो देखो क्या होगा, root 3 को represent करना है, अब हमें क्या करना है, root 3 को represent करना, तो सबसे पहले जैसे हमने root 2 को किया, तो root 2 बना लेते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, 90 डिग्री पर हमने, OA के बराबर length का एक r काट दिया, या उतनी लंबाई का पर परपेंडिकुला बना दिया, जितनी length यह है, उतनी length का यह पर परपेंडिकुला बना दिया, तो यहाँ यह कितना है, 1 length है, तो इसकी भी length 1 हो गई, इसकी भी length कितनी हो गई, 1 हो गई, अब जब पाइथागोरस थेोरम लगाओगे, कौन से triangle में, OA, B में, तो यह जो निकल के आएगा, वो कितना आएगा, root 2 निकल के आएगा, यह सब में last slide पे बदा चुका हूँ, आप लोगों को यह चीज़ यहां तक समझ में आगी होगी, लेकिन हमें तो root 3 चाहिए, root 2 थोड़ी ना चाहिए, उसको जान से समझो, अब यहां आप लोगों को क्या दिख रहा है, O दिख रहा है, B दिख रहा है, और यह कितना दिख रहा है, root 2 दिख रहा है, अगर मैं B पे फिर से एक perpendicular बनाऊ, 1 unit length का, दांचा सुनना, कितनी length का, 1 unit का, root 2 का नहीं, 1 unit का, इसको मैं नाम दे देता हम कुछ C point, अब O को क्या जोइन करता हूँ मैं C से, तो अब देखो OC निकालते हैं, पाइथागोरस theorem से, तो 90 के opposite side, by using Pythagoras theorem, by using Pythagoras theorem in, triangle कौन सा है हमारा, O, B, C, क्या होगा, OC का square, बराबर होगा, OB का square, plus BC का square, 90 के opposite side का square, बाकी की दोनों side के square के sum के equal होता है, तो OB कितना है, root 2, उसका square, plus OC कितना है, 1, तो 1 का square, root 2 का square करेंगे, तो square हड़ जाएगा, only क्या हैगा, 2 और 1 का square 1 होता है, यानि OC square कितना आ गया, अब हमें तो OC चाहिए, तो OC बड़ाबर क्या हो जाएगा, 2 प्लस 1, 3 हो गया, square root उदर जाके, मतब square उदर जाके, square root हो जाएगा, मतब जो OC वाली length हाईगी, वो actual में कितनी आएगी, root 3 आएगी, तो अब यहाँ क्या करेंगे, यह root 2 बन चुका है, हम क्या करेंगे, यहाँ एक perpendicular बनाएंगे, कितनी length का, one unit length का, जितनी length यह थी, one unit length का है, perpendicular बना दिया, O को क्या किया, इसको C नाम दे दिया, और O को C से, denote, join कर दिया, तो यह जो बनेगा, वो बनेगा root 3, लेकिन हमें यह थोड़ी ना चाहिए, हमें तो number line पर represent करने, तो number line पर represent करने के लिए, क्या करेंगे, वो यह OC को, OC के बराबर length, compass को open कर लो, scale के, मतलब यहाँ पर, compass की nib को रखके, pencil को यहाँ रखके, इसको open कर लिया, अब यहाँ जो भी arc बनेगा, वो सब की length कितनी होगी, OC के बराबर, यानि root 3 के बराबर होगी, तो देखो, मैं क्या कर रहाँ, तो यहाँ मैंने इतनी length का वो बनाया, और यहाँ से क्या कर रहाँ फिर में, compass की help से, arc बना दूँगा, तो जितना arc यह है, हमालनों की arc, यहाँ पर किस पर कट करके जा रहाँ, d वाले point पर कट करके जा रहाँ, तो जो OC होगा, उतना का उतना length किस की होगी, od की होगी, क्योंकि arc क्या करता है, arc के कोई भी बिंदू को उठा लो, वो उसके center से, यहाँ पर यह center का का काम कर रहे हैं, वो उसके center से, हमेशा equal distance पर होते हैं, जितनी length यह है, उतनी length यह होगी, तो हम बोल सकते हैं, OC बराबर OD होगा, OC हम अल्रेडी find कर चुके हैं, कितना root 3 था, तो OD भी कितना होगा, root 3 होगा, मतब यह जो point आया, वो ही actual में कितना है, root 3 है, I hope आप लोगों को, यह भी अच्छे से समझ में आगया होगा, अब जैसे root 4 बनाना है, तो आप खुद बना के देखना, same one length का यहां से लोगे, तो यह क्या बनेगा आगे, जैसे यहां पर मैं बना देता हूँ, इसकी length को, one length का फिर से यहां ले लिया, बना को यह exact कहां से गुजड़ेगा, 2 से गुजड़ेगा, मतलब यह जो method हम follow कर रहें, यह बिल्कुल correct method, आप खुद करके देखना root 4 का, अब यहां हो रहा क्या है, यह भी मैं समझा देता हूँ, यहां पर एक right angle triangle, बना फिर एक right angle triangle, फिर एक right angle triangle, यह बनता जाएगा, बनता जाएगा, तो यह क्या होगी, राइट अंगल triangle का, जैसा एक पूरा circle के shape में आ जाएगा, एक जो बनेगा, यह क्या होगा, कुछ ऐसा दिखने लग जाएगा, ऐसा, तो इस shape को, जो की right angle triangle के help से बनी वही है, देखो right angle triangle के help से बनी वही है, ऐसी shape, तो ऐसी shape को बोला जाता है, spiral of, इसको बोल सकते हैं, इसको क्या नाम बोलेंगे, यह Dutch word है, Theodorus, spiral of Theodorus, तो इसका बोला जाता है, यह आप लोग बोल सकते हो, direct square root spiral, क्या बोला जाता है, square root spiral बोला जाता है, spiral इस type के shape को क्या बोला जाता है, spiral बोला जाता है, इसको spiral of Theodorus बोला जाता है, यह फिर square root spiral बोला जाता है, तो यह क्या हो गया, हमारे को root 3 को हमने कर दिए, या root 4 को भी कर सकते हो, root 5 को भी ऐसे कर सकते हो, लेकिन root 5 को ऐसे करोगे, तो देखो, यहाँ पर बहुत ज्यादा time लगेगा, पहले root 2 के लिए करना पड़ेगा, फिर root 3 के लिए, फिर root 4 के लिए, फिर root 5 के लिए, तो यह lamb भी method हो गया, हम कोई और सोड तरीका हो सकता है क्या, वो root 5 को करने का, तो देखो, यह बेखते हैं हमें आपे, तो देखो, मैं एक काम करता हूँ, इस बार, पहले बाद तो root 5 की value क्या होगी, 2 से तो बड़ी होगी, क्यों, क्योंकि root 4 2 होता है, तो root 5 को 2 point something कुछ होगा, तो देखो, यहां कितना है, 0 है, यहां 1 है, यहां 2 है, इसको मैं O नाम दे देता हूँ, इस बार मैं काम करता हूँ, OA length ले लेता हूँ, OA length कितनी होगी, 2 units, ठीक है, 2 units, units centimeter गेरा कुछ भी हो सकती है, अब हम क्या कर रहे हैं, A के उपर, 1 unit का क्या बनाएंगे, एक perpendicular draw करेंगे, 1 unit length का, कैसे करते हैं, पहले आप लोग एक perpendicular बना लो, फिर 1 unit length के बराबर arc को, एक क्या करो, इसको center मान के, एक arc बना दो, मैं यहां पर किवल उत्र, उत्रा सा बना रहा हूँ, इतना हमारे को use करना, तो यह कितना है, 1 unit है, अब इसको नाम दे देते हैं, कुछ C, ठीक है, B नाम दे देते हैं, अब ध्यान सा समझना, हमें root 5 चाहिए, क्या root 5 बन रहा है कि, तो देखो, O को किससे join कर लेता हूँ, B से, वो को B से join करने के बाग में, हमारे पास एक triangle है, triangle OAB, इसमें by using pythagoras theorem क्या होगा, यहां कहीं 3 होगा, यह भी देन रखना, by using pythagoras theorem, PT यानि pythagoras theorem, क्या होगा, 90 के opposite side का, square यानि OB का square, बाकी की दोनों side यानि, OA, इसका square, plus AB, इसके square के बढ़ाबर होगा, अब OA कितना है, 2 units, यानि 2 का square, plus AB कितना है, 1 unit, यानि 1 का square, 2 का square 4, प्लस 1 कितना होगा, 5, OB निकालना है, square उदर जाके, square root बन जाएगा, मैं यह पहले भी बता चक्का हूँ, कि अभी केवल समझाने के लिए बोल रहा हूँ, कि square उदर जाके, square root बन जाएगा, ऐसा exact नहीं होगा, होगा क्या, कि दोनों तरफ square root लेना पड़ेगा, एक तरफ square से root हट जाएगा, और एक तरफ plus minus root 5 आएगा, और plus minus root 5 आएगा, तो उसमें से minus को reject कर देंगे, क्योंकि ये एक length है, और length कभी भी negative नहीं होगी, तो देखो, अब जो OB आया है, वो कितना आया, root 5 आया, I hope आप लोगों को समझ में आगया होगा, अब हमें क्या करना है, OB के बराबर, compass को open करना है, O को center मानना है, और एक arc draw कर देना, जैसे arc draw करोगे, तो ये arc क्या होगा, ऐसे कहीं यहां से जाएगा, तो यहां जो, जिस point से pass हो रहा है, उसको क्या नाम दे दिया, C नाम दे दिया, तो यहां पर जितना OB होगा, उतना का, उतना क्या होगा, OB root 5 है, या फिर हम लोग इसके लिए कुछ कर सकते हैं, तो आप लोग यह comment section में बताना, इसके साथ ही हमारा, irrational numbers को number line पर कैसे represent किया जाता है, यह वहला topic फिनिस हो गया, अब हमारा topic चलेगा, वो है real numbers, और उसके properties को हम पढ़ने वाले, तो इसको आप वीडियो को पोज़ करके note कर लीजिए, अब हम देखते हैं, हमारा next topic वो है, real numbers क्या होते हैं, तो अभी तक आप लोग उने, बहुत सारे different type के numbers पढ़े थे, जो कि मैंने पहले lecture में पढ़ाये थे, मैं एक बार उनको वापस से revise कर रहा हूँ, सबसे पहले हमने पढ़ा natural numbers, 1, 2, 3, 4, 5, यह natural numbers थे, फिर हमने 0 को include कर लिया, तो फिर वो बन गए थे हमारे whole numbers, यानि कि सारे के सारे natural numbers, whole number में आ गए हैं, जब मैं whole number बोल रहा हूँ, फिर सारे के सारे integers, अब देखो यह वाले यहां आ रहे है, यह वाला यहां आ रहा है, और यह वाला भी यहां आएगा, और सारे के सारे numbers, यानि कि यह भी यहां आएंगे, यह भी यहां आएंगे, और यह भी यहां इंगे, मतलब हमने पढ़ा था, क्यों क्यों उसके बाद में हमने अलक से पढ़ा क struggling नहीं होतें में बाकी रिस चाल थे यानि कि हमारे पाद दो के मेजर नंबर से एक रेसल में ब स는 अ deepest बास buyers बोल रहा हूं तो अपने हाफ में natural number, whole number, integers को include कर चुका हूं, जब मैं बार-बार जब भी rational number बोलूँगा तो अपने हाँ समझ में आजाना चाहिए कि natural number, whole number और integers बीसमें include है, तो ये बोलने की जरुवत है, अब जब rational numbers और irrational numbers, दोनों को command कर दिया जाता है, दोनों क्या union कर दिया हमने union का मतलब है दोनों को एक साथ लिख दो तो वो जो कर इसके लिए sign यूज किया जाता है इस टाइप का यू ठीक है तो qc qc यानि इडेस्टर लंबर्स एंड union union का मतलब है combined करके लिख दो जैसे 123 एक है एक पार्ट 123 है एक है two मतलब four five है तो दोनों को combined करके लिखोगे तो union करोगे तो क्या हैगा 12345 इन दोनों का union होगा यानि कि combined करके लिखोगे यह union ही क्या कहलाता है हमारा real number यानि r कहलाता है तो real number के set को किसे denote किया जाता है capital R से denote किया जाते है अब real number भी 2 हो सकते हैं R plus positive real number हो सकते हैं R minus negative real number हो सकते हैं example में जैसे मैं जितने भी numbers पढ़े ना अभी तक real numbers ही पढ़े हैं जैसे कहीं पर root 2 है तो वो भी real है क्यों क्या है यहां पर rational है 2 हो गया minus 3 हो गया 1 upon 2 हो गया 1.2 हो गया 1.5 bar हो गया zero हो गया 1.101 double zero one triple zero pi हो गया dash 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 यहां पर pi हो गया जितने भी numbers अभी तक हमने पढ़े हैं वो सारे numbers क्या है या तो rational थे या irrational थे सबको comment कर दिया तो वो क्या बन जाएंगे real numbers बन जाएंगे और real numbers के सभी के collection को state को क्या बोला जाते capital R से denote किया जाता है I hope आप लोगों के चीज समझ में आगी जोगी अब यह real बोल रहे हैं तो कहीं नहीं कहीं ऐसा तो होगा कि imaginary word भी exist करता होगा तो imaginary numbers क्या होते हैं उसको आप लोग के वल इतना सा ध्यान रखों कि अगर कभी भी साइन के चैया पर क्यों बूट है उसके इनों मतलब उसके अंदर जिसको क्या बोलते हैंग मतलब इसको चीली पर क्लेक रहते हो याह ड्रक सकते हो रखना चाहां कि रूट-1 में योज गया जाताब मैं ऐसको बॉली होट पढ़ने का तरीका क्या है आयो होता यह आप लोग सारी चीजे आगे जाके 11th किलास में पढ़ने वाले हो अभी केवल आप लोगों को इतना सा ध्यान रखना है कि स्कॉर रूट के अंदर कभी नेगेटिव आता है तो उस नंबर्स को हम इमेजनारी नंबर्स बोलते हमारी सल जितने भी रैसालन वरस होते जित्ने इत्यों लॉट कर दिये जाएगा युनियर कर दिया जाएगा तो उसको 우와 जैसे एंडीर अबर्स के लिए नंबर्स दीन्हिंति आजेएम इंटिजर से लिए नंबर्स के लिए रही लाइन परहाई और nhân Rudolph भी जैसे real numbers के लिए भी number line होती है, तो जिसमें क्या होगा, सभी numbers आजाएंगे, जैसे यहां पर बनाता हूँ, 0, 1, 2, minus 1, minus 2, up to infinity जाएगा, जैसे कि यहां पर कहीं बनाना है, यहां पर हो जाएगा 1 upon 2, फिर minus 1 और minus 2 के बीच में minus 3 upon 2 हो गया, फिर यहां कहीं मानलो कि यहां हो जाएगा 0.2, point वाला भी represent कर दिया हमने, फिर यहां पर 1 और 5, 5 से जस्ट पहले कहीं पर यहां पर root 2 आजाएगा, फिर 7 के असपास यहां पर कहीं root 3 आजाएगा, पाई, पाई कितना होता, 3 point something है, तो यहां कहीं 3 होगा, और 3.1 यानि कि यहां कहीं क्या आजाएगा, पाई आजाएगा, मतलब जितने भी numbers हैं, हम इसको क्या कर सकते हैं, यहां पर represent कर सकते हैं, यहां पर 0 को क्या बोला जाता है, origin बोला जाता है, ठीक है, I hope आप लोगों क रियल नमबर लाइन क्या होती है, यह समझ में आ गई होगी, हम लोग कर चुके हैं, तो numbers को represent करना हम सीख चुके है, rational numbers को कैसे करते है, rational को कैसे करते हैं, वही चीज़ाग क्या होगा, rational और irrational को हम क्या बोल रहे हैं, real number बोल रहे हैं, यह तो यहनी दोनों को अलग-अलग करन decimal places तक 0.324 तो 324 को कैसे रिप्रेजेंट किया जाएगा जीरो पॉंट 3 को तो कर दिंगे यहां पर तीसे नंबर का जो पॉइंट आएगा जीरो और एक के बीच में दस डोट वह हमने मतलब 10 मार्क बना दी उसमें से थर्ड मार्क हो तो इसको कैसे करते यह हम नेक्स लाइट पर देखने वाले तो देखो अगला टोपिक है हमारा नेक्स लेक्चर में देखेंगे प्रोपर्टी जोफ रियल नंबर यह बेसिक प्रोपर्टी है कोई भी याद रख सकता एसा Simple property क्या है देखो if a and b are two real number a और भी दो real number तीन होंगे या तो वह दोनों बराबर हो सकते हैं या बढ़ा हो सकता हैं जोटा हो सकता है या बढ़ा हो सकता है या बढ़ा हो सकता है जोटा हो सकता है तीन हो पोसिबिलिटीज है जसे में यहां पर एक्जाम्पल लों कि जैसे A बराबर 2 है B बराबर भी 2 ले लिया तो इस वाले case में A बराबर क्या बना B अब मालनों कि A बराबर मैंने 3 ले लिया B बराबर 2 ले लिया तो A बड़ा है B से और मैंने A बराबर ले लिए 2 और B बराबर ले लिए 3 तो A क्या है चोटा है किस से B से मतलब कोई भी दो नंबर्स हमारे को दिये हैं उसका तीन पोसिबिलिटी या तो दोनों बराबर हो सकते हैं या कोई एक बड़ा हो सकता है या कोई एक चोटा हो सकता है अब ऐसा पूछे कोई कि कि दो हमारे को क्या दे रखें रियल नंबर्स दे रखें अनिक्वल है दोनों बराबर नहीं होने चीए उनके बीच में इन्फाइनाइट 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 इन्फाइना दो नमबर्स दे रखे हैं. यह वन और 1.5, 1.2 दे दिया हैं. तो बताओ, इस बीच में इस्था कितने हैं, Q कितने हैं, तो वो बी कितने हैं, इनफायनाइट हैं, इनफायनाइट हैं, और QC या प्लोगों को यह बात भी समझ में आगई होगी। कोई से भी दो real number दे दे different real numbers तो उनके बीच में infinite rational numbers होंगे infinite irrational numbers होंगे यहां बोल सकते infinite real numbers होंगे I hope आप लोगों को यह बात भी समझ में आगी होगे फिर तीसरा और फोर्थ नोट क्या है देखो property क्या है the sum difference and product of any two real numbers is real मतलब 2 real numbers को multiply कर दो aid कर दो subtract कर दो जो result निकल क्या आएगा वो भी क्या आएगा real निकल क्या आएगा जैसे 2 plus 2 5 2 be real था 3 be real था 5 भी क्या है real है 2 multiply 3 6 आएगा 2 be real 3 be real 6 be real 2 minus 3 minus का 1 आएगा 2 be real 3 be real और minus 1 भी क्या है real है तो यह क्या होगा some difference some difference of product हमें सा real होता है division भी real होता है जहां रखना है जिससे divide किया जा रहा हो क्या होना चाहिए non-zero यह हम already कई बार पढ़ चुके है कि कि किसी भी number को जिसे एक होई real number है हमारे पास इसको 0 से divide नहीं करना हमारे को ठीक है 0 से divide करना एक limitation है अभी तक के लिए 11 में जाके limitation भी आप लोग की दूर हो जाएगी वह limit का concept यूच करके हम divide कर साकेंगे इसको तो अभी के लिए बस यहां डखना कि दोन जीरो नमबर यह अगर क्या हो नोन जीरो तो इसका जो रिजल्ट निकल के आएगा हो भी क्या एगा रियल नमबर ही निकल के आएगा I hope आप लोगों को चीज समझ में आ गई होगी वीडियो को पोज़ कीजिए इसको अच्छे से नोट कर लिज़ो इसी के साथ आज का लेक्चन हमारा फिनिस होता है मैंस लेक्चन में हम जो टोपिक कवर करने वाले हैं वह है एक्जिस्टेंस ओफ इसक्वाइड उट ओफ ए रियल नमबर के इसक्वाइड रूट एक्जिस्ट करता है या नी करता वो कैसे फैंड किया जाएगा और साथ में यह भी देखेंग कि आगे आने वाले किसी लेक्चन में आप लोगों के सभी डाउट्स को दूर कर दिया जाए या अलग से कोई लेक्चर आप लोगों के लिए बनाना पड़ा तो वे भी हम आप लोगों के लिए अलग से एक लेक्चर बना देंगे तब तक के लिए थैंक्यू